नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो I am sure आपने इस साल डेफिनेटली नाम सुना होगा iron dome air defence system का। ये वो वाला एयर डिफेंस सिस्टम है जो कि Israel के द्वारा इस्तेमाल किया गया था जब इनका हमास के साथ कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था, और ये बातचीत है लगभग जून के महीने की। I am sure आपने ये कई सारे इसके चित्र देखे होंगे जिसमें कि आपने देखा होगा किस तरीके से जो आपका Iron Dome है वो एक तरीके से एक बहुत बड़ा डोम बना लेता है और इनकमिंग मिसाइल्स को यहां पर अंदर एंट्री लेने नहीं देता है। इसके जो काम करने का तरीका था वो भी हमने आपके साथ डिस्कस किया था, उसको एक बार दोबारा से याद कर लेते हैं किस तरीके से Iron Dome काम करता है। यहां पर आप देख सकते हैं, सबसे पहला नंबर वन में एनिमी अपने रॉकेट्स को फायर करता है। उसके बाद ये वाला जो आपका सिस्टम है नंबर दो, ये बेसिकली रेडार सिस्टम है जो कि इस पर्टिकुलर रॉकेट को डिटेक्ट करता है। ये वाला रेडार सिस्टम आगे जाकर इस इंफॉर्मेशन को कन्वे करता है, जिसके चलते यहां पर आपका जो मिसाइल का एक तरीके से लॉन्चर होता है वो मिसाइल को लॉन्च कर देता है और आगे जाकर इस पर्टिकुलर रॉकेट को यहां पर इंटरसेप्ट करते हुए उसको तबाह कर देता है। जब मैं वर्ड यूज कर रहा हूं कि उसको तबाह कर देता है, इसका मतलब कि ये उसको हार्ड किल करता है, यानी कि उसको तहस नहस कर देता है। बेसिकली ये आने वाले रॉकेट को यहां पर खत्म कर देता है। इस चीज को कहा जाता है हार्ड किल। लेकिन अब Israel के द्वारा एक नया एयर डिफेंस सिस्टम अनवेल किया गया है, क्योंकि जब ये पर्टिकुलर एयर डिफेंस सिस्टम यानी कि Iron Dome की बातचीत चल रही थी, कई सारे विशेषज्ञ, कई सारे ऑब्जर्वर्स वो यहां पर ये मान रहे थे कि ये अब बेसिकली पुराना हो चुका है और अब कई सारे ऐसे एनिमीज आ चुके हैं जो कि Iron Dome को भी यहां पर इंटरसेप्ट कर सकते हैं। इसी के चलते Israel के द्वारा अपना एक नया एयर डिफेंस सिस्टम जिसका नाम है स्कॉर्पियस, उसको रिसेंटली अनवेल किया गया है, जिसके बारे में आपके साथ मैं डिस्कशन करने वाला हूं। आप यहां पे देख सकते हैं, सबसे पहले तो ये खबर द डिफेंस पोस्ट की, Israel unveils multi beam Scorpius electronic warfare system. उसके बाद ये वाली खबर फोर्ब्स के द्वारा भी कवर करी गई है, Israel unveils revolutionary new Scorpius electronic warfare system. इतना ही नहीं, भारत के वियॉन के द्वारा भी इसको कवर किया गया, Israel's new electronic warfare system can aim at multiple targets. जानेंगे इसकी विशेषताएं क्या हैं और यह भी जानेंगे कि ये Iron Dome से किस तरीके से अलग और बेहतर माना जा रहा है। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा मुझसे जुड़ सकते हैं यहां पर दिए गए हैंडल के माध्यम से on the Unacademy app. All right, तो सबसे पहले तो यहां पर जो रिपोर्ट सामने आई है वो बेसिकली ये कह रही है कि Israel has developed a new electronic warfare system which can aim at multiple targets including the drones and the missiles. यानी कि अगर इसके ऊपर आप मल्टीपल टारगेट्स भी दागेंगे which includes drones and missiles, उस केस में भी आपका स्कॉर्पियस एयर डिफेंस सिस्टम काम कर सकता है। The Scorpius system reportedly aims beams in an area as it scans its targets. इसको यहां पर अनवेल किया गया है Israel की एरोस्पेस इंडस्ट्रीज यानी कि IAI के द्वारा। इन्होंने कहा है कि Scorpius effectively disrupts the operation of their electromagnetic systems including the radar and the electronic sensors, navigation and the data communications. इसको समझेंगे आगे जाकर कि बेसिकली इसका मतलब क्या होता है। सबसे पहले तो इस पर्टिकुलर चीज को समझ लीजिए कि इसको डेवलप किया गया है by company called as Elta Systems. Basically इसकी जो मल्टी बीम कैपेबिलिटी है उसको डेवलप किया गया है बाय एल्टा सिस्टम्स, जिसने कि Israel का iron dome air defence system भी यहां पर विकसित किया था। The capability to engage multiple threats, ऐसा माना जा रहा है साइमल्टेनियसली कि in the battlefield it is the deadly new innovation by Israel, जिसको कि आज दिन तक शायद ही कोई और कंट्री है जो कि यहां पे डेवलप कर पाई हो। आप यहां पे देख सकते हैं ये केवल एक इलस्ट्रेशन है स्कॉर्पियस का जो लैंड बेस्ड सिस्टम है किस तरीके से काम करता है। मल्टीपल बीम्स ये मल्टीपल टारगेट्स के ऊपर यहां पे दिखा सकते हैं। आप देख सकते हैं कि ये कितने सारे, कम से कम नौ दस टारगेट्स हैं जिनको कि ये एक साथ यहां पर टारगेट कर पा रहा है। यहां पर the new system can reportedly detect and jam targets several kilometres away, allowing the multi layered defence capability. और यह भी कहा जाता है कि ये वाला जो आपका स्कॉर्पियस डिफेंस सिस्टम है, Israel ने जो हाल ही में ब्लू फ्लैग एक्सरसाइज कंडक्ट करी थी जिसमें कि यूएस, इंडिया, यूके और जर्मनी ने भी हिस्सा लिया था, वहां पर भी इसको शोकेस किया गया था। इसके कई सारे वेरिएंट्स हैं, ये भी इसकी खास बात है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम Iron Dome की बात करते हैं तो उसको आप केवल लैंड के ऊपर इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जो आपका स्कॉर्पियस का एयर डिफेंस सिस्टम है इसको आप लोग एयर के ऊपर, वाटर के ऊपर और लैंड के ऊपर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि इसके जो अलग-अलग वेरिएंट्स हैं वो अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स की मदद से आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपके सामने अगेन कुछ इलस्ट्रेशंस दिखाता हूं। ये वाली इलस्ट्रेशन स्कॉर्पियस की नेवल वेरिएंट की है जो कि शिप को प्रोटेक्ट करने के लिए यहां पर लगाया जा रहा है। इसके सामने कई सारी जो बीम्स आ रही हैं इसको ये बड़ी आसान तरीके से इंटरसेप्ट कर पाएगा। इसके बाद ये वाला जो आपका इलस्ट्रेशन है ये बेसिकली लैंड बेस्ड वेरिएंट का है जिसमें कि अगेन ये मल्टीपल टारगेट्स को यहां पर इंटरसेप्ट करने की क्षमता रखता है। इसका जो एयर बेस्ड वेरिएंट है उसकी हमें इलस्ट्रेशन नहीं मिल पाई है, अगर आपको मिलती है तो आप हमें बता सकते हैं। इसके अलावा अगर बात करते हैं जो सबसे इसकी खास बात है वो बेसिकली ये है कि ये AESA यानी कि एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैंड एरे की टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करता है। इसका फायदा क्या है? एसा का फायदा बेसिकली ये है कि it can simultaneously scan the entire surrounding region for targets and deploy the narrowly focused beams to interfere with multiple threats across the electromagnetic spectrum. यानी कि इसके अंदर जो आपने ये वाला एरे लगाया हुआ है ये नैरो बीम्स का इस्तेमाल करता है। नॉर्मली जो आपके एयर डिफेंस सिस्टम्स होते हैं वो वाइड बीम्स का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जो इसके अंदर आपने इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम को इंक्लूड किया है वो नैरो बीम्स के इस्तेमाल से यहां पर काफी ज्यादा टारगेट्स को डिटेक्ट कर सकता है और इसी पर्टिकुलर एसा की वजह से यहां पर यह माना जाता है कि यह काफी एडवांस्ड है। The technological quantum leap is made possible by what? By the unprecedented receiver sensitivity and transmission power, जो कि बेसिकली इसके पहले जितने भी इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर के सिस्टम्स बनाए गए हैं उनको काफी ज्यादा बड़ी मात्रा से एक्सीड करता है। This allows Scorpius to detect the multiple threats of different kinds simultaneously from increased distances, जिसकी वजह से आप यहां पर जिस तरह का रिस्पॉन्स चाहते हैं उस तरह का रिस्पॉन्स यहां पर दे सकते हैं। Coming to the most important point, मैंने आपको बताया था कि जो Iron Dome है वो बेसिकली एक हार्ड किल का सिस्टम है, यानी कि वो आने वाली मिसाइल को या रॉकेट को तहस नहस कर देता है, बिकॉज वो खुद से एक मिसाइल छोड़ता है जिसकी वजह से वो सामने वाले रॉकेट को खत्म कर देता है। लेकिन स्कॉर्पियस के केस में क्या है कि ये केवल एक सॉफ्ट किल सिस्टम की क्षमता रखता है। We are calling it soft protection. It is an offensive weapon that does not send out missiles. It is not a hard kill system and yet it is very effective in engaging and disabling the enemy systems. Even though इसके अंदर हार्ड किल की क्षमता नहीं है, लेकिन ये लेजर बीम्स की मदद से बेसिकली आने वाली किसी भी तरह के वेपन को, फिर भले वो ड्रोन हो, फिर भले मिसाइल हो, या फिर किसी भी तरह का एरियल कुछ भी सिस्टम क्यों ना हो, उसको ये यहां पर न्यूट्रलाइज कर सकता है, यानी कि उसकी काम करने की क्षमता को ये खत्म कर सकता है। It is the first system which can really detect anything in the sky and address multiple targets in different directions and different frequencies simultaneously. और इसीलिए जो एक्सपर्ट्स और ऑब्जर्वर्स हैं उनका ये भी मानना है कि ये वाला सिस्टम क्योंकि ऑब्वियसली मिसाइल्स को डिप्लॉय नहीं कर रहा, तो इसकी जो लॉन्चिंग कॉस्ट है और इसकी जो मेंटेनेंस की कॉस्ट है वो काफी कम आएगी as compare to the Iron Dome system. Exactly कैसे काम करता है जब इसको ऑपरेशन में लाया जाएगा तब देखने को पता लगेगा, लेकिन अभी तक इसकी जो क्षमताएं हैं उसको सुनकर लगता है कि Israel के द्वारा वाकई में एक काफी ज्यादा एडवांस्ड और technologically equipped air defence system को यहां पे अनवेल किया गया है। फिलहाल के लिए दोस्तों वीडियो में इतना ही। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि Unacademy आपके लिए लेकर आया है हर साल की तरह एक बहुत ही बेहतरीन चैंपियंस कॉन्क्लेव, जिसमें कि आपके साथ कई सारे टॉपर्स, कई सारे IAS ऑफिसर्स मिलने वाले हैं। साथ में कई सारे यहाँ पर जो टॉपर्स इस साल के हैं उनके साथ आपकी चर्चा होने वाली है। ये तीन दिन का इवेंट है, बीस से लेकर बाईस तारीख तक चलने वाला है। इसमें आपके कई सारे डाउट्स को क्लियर किया जाएगा। इसके अलावा जो आपके रनिंग ऑफर्स हैं उसमें Unacademy एक नया ऑफर लेकर आया है, जिसमें कि अगर आप लोग एक साल का आइकॉनिक जीएस लेते हैं तो आपको बारह महीने का ऑप्शनल कोर्स कंप्लीटली फ्री मिलता है। Same goes for two years and for three years as well. इसमें आपको टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल करवाई जाएगी और इसमें आपको मेरे द्वारा भी कई सारे कोर्सेज अवेलेबल करवाए जाएंगे। ध्यान रखिए, इसमें आपको जब कोर्स खरीदना है तो आपको कोड पूछा जाएगा, जिसमें आपको ANIUPSC कोड अप्लाई करना है, जिसके माध्यम से आपको ये सारे के सारे बेनिफिट्स मिल सकते हैं। You will be getting my personal guidance, you will be added to the WhatsApp group and आपको ट्वेंटी बुक्स भी आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। इसमें ये वाले बैचेस आपके लिए शुरू करवाए जाएंगे आने वाले 24 नवंबर को। इसके साथ ही में मेरे द्वारा ये वाले बैचेस आपको अवेलेबल करवाए जाएंगे। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.